नमस्कार, आपका स्वागत है अर्चना हिडन रेसिपी में। तो चलिए आज शुरू करते हैं काले चने की सब्ज़ी बनाने का ये नया तरीका। सबसे पहले चने को रात भर सोक कर दी हूँ, उसी में पानी डाल के एक तेज़पात डाल दी हूँ और थोड़ा सा नमक डाली हूँ ताकि नमक और भूनने में भी डलाएगा, इसलिए थोड़ा सा नमक डाल के मैं इसको बॉयल करूँगी। एक चुटकी हल्दी, हाफ टी स्पून, इसको रख दी हूँ, दो से तीन सीटी मैं इसको लगाऊँगी। ये बॉयल हो रहा है तब तक मैं आठ से दस आलू ली हूँ और इसको मैं खलबट्टे के खल कुट, कुटना से मैं इसको दो दो फारा ऐसे करके कूट दी हूँ। आप चाहे तो काट के भी ले सकते हैं, पर इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है क्योंकि इसमें स्टार्च इसका इसी में रह जाता है, इसलिए ये बहुत अच्छा आता है। आप एक बार इस तरीके से ट्राई कीजिए। और मैं आलू को सरसों के तेल में सुनहरी होने तक भून लूँगी। अगर आप कोई अर्चना हिडन रेसिपी से कनेक्ट कर पाते हैं, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक कीजिए। अगर बहुत अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए और उससे भी ज़्यादा अच्छी लगती है और नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। आलू भून चुका है, उसी में थोड़ा सा और तेल डाल दी हूँ कढ़ाई में और ये तड़का है। बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दो लौंग, कसूरी मेथी, हरा मिर्च और तेज़पात, जीरा, एक सूखी, एक लाल मिर्च, हरी मिर्च। अच्छे से फ़ौरन तड़क जाता है तो मैं इसमें प्याज डालूँगी। अब फ़ौरन में ही बड़ी इलायची, छोटी इलायची और दालचीनी ज़रूर डालें ताकि इसमें तेल में ही इसका फ्लेवर फील हो जाने से ये टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है ये काले चने की। मोटे मोटे मैं प्याज काट के ली हूँ, दो से तीन प्याज है मीडियम साइज़ का। चना ज़्यादा नहीं है, चना 250 ग्राम है, इसी के अकॉर्डिंग मैं बना रही हूँ। इसी के साथ मैं रेगुलर मसाला, अदरक लहसुन का पेस्ट, हल्दी, धनिया पाउडर और मिर्ची पाउडर ली हूँ। देख लेते हैं चना कितना बॉयल हुआ है। मैं दो सीटी लगवाई थी तेज़पत्ता निकाल दी हूँ। अब इसका कोई ज़रूरत नहीं, इसमें फ्लेवर फील हो चुका है। देखिए बहुत अच्छे से सिज चुका है, एकदम हाथ से मैश हो जा रहा है। इसी तरह से आप करें, नहीं अगर आपका दो सीटी में सिजता है तो दो से तीन सीटी भी आप लगा सकते हैं।
प्याज भून गई है, मैं मसाला में पानी डाल के रख दी थी ताकि वो अच्छे से फूल जाए और जले नहीं भूनने में। और ये मसाला को मैं डाल दी हूँ प्याज में ताकि प्याज भी साथ साथ गल जाए। अगर दोस्तों इस तरीके से जिस तरह से मैं बता रही हूँ, अगर काले चने की सब्ज़ी इस तरीके से बना लेंगे तो आप सारे पुराने तरीके भूल जाएँगे। इसी के साथ मैं दो टमाटर ली हूँ, छोटे साइज़ का टमाटर है। तो आप यकीन माने बहुत टेस्टी बनता है। इसको आप कचौड़ी के साथ खाइए, चावल के साथ, रोटी पराठा किसी के साथ, ये सब के साथ चलता है। इवन चूड़ा और मूढ़ी के साथ भी इसको आप अच्छे से इंजॉय कर सकते हैं। ये मसाला भून चुकी है। मैं कुकर में इसको ट्रांसफ़र कर दे रही हूँ ताकि मैं इसमें जो आलू भून के निकाली थी, इसी में कुकर में डाल के पाँच मिनट भूनूँगी, भून के इसका सीटी लगा दूँगी। देखिए अच्छे से इसमें भी भून रही है। और इस साथ में मैं आलू जो तल के निकाली थी उसको भी डाल ली हूँ। आप चाहे तो आलू काट के भी डालें। आलू साथ साथ मुझे इसमें गरम मसाला मैं डाल दी हूँ। और इस आलू जब भूनेंगे तो आलू का अपना एक स्टार्च होता है, उसी से निकलता है। साथ में कसूरी मेथी भी मैं तड़के में भी डाली थी और ऊपर से भी डाली हूँ। पाँच मिनट इसके साथ भून लूँगी, फिर दम लगा दूँगी। ये बनाना बहुत ही आसान है, कोई बिगनर भी बना सकता है। और बनने के बाद इतना टेस्टी और लाजवाब बन के तैयार होता है कि आप उंगलियाँ चाटते रह जाएँगे। तो आप ज़रूर बनाएँ। अगर आप हरी सब्ज़ी खा खा के बोर हो गए हैं तो एक बार आप काले चने ज़रूर बनाएँ। दो सीटी लगेगा। बता दूँगी। इसी के साथ मैं कचौड़ी भी बना दी थी। ये सत्तू की छोटी कचौड़ियाँ हैं। मैं थोड़ा सा डिज़ाइन बना दी हूँ ताकि बच्चों को ये पसंद आए। तो इसी तरह से मैं डिज़ाइन बना दी हूँ। छनने के बाद डिज़ाइन बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैं ये छन्ना में ही ऐसे दाब दाब के अच्छे से डिज़ाइन बन जा रहे हैं। मैं ठीक से बना के आपको दिखाती हूँ। सामने से दिखाऊँगी तो आपको पता चलेगा। इसी तरह से इसको कचौड़ी, चावल, पुलाव किसी के भी साथ खाएं, ये चना बहुत ही टेस्टी लगता है। ऐसे भी आप प्याज टमाटर काट के खा सकते। देखिए डिज़ाइन कितना सुंदर लगता है। ये कचौड़ी बन के बहुत अच्छे से डिज़ाइन वाली कचौड़ी बन के तैयार होगी। बच्चों को भी डिफरेंट हो जाएगा कि कुछ नया मिला है।
एक कचौड़ी लो टू मीडियम में ही बनेगी या फूल फूल के गुब्बारे के तरह हो जाएँगे। इतने सुंदर से ये फूल के निकलेंगे। मैं सत्तू की कचौड़ी का फीलिंग नहीं दिखाई हूँ क्योंकि मैं काले चने की सब्ज़ी का रेसिपी शेयर की थी, साथ में ये कॉम्बिनेशन मैं बनाई हूँ, इसलिए आपके साथ ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं इसकी भी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। कचौड़ी मार्केट जैसी ही बन के तैयार होती है, स्वाद में वैसी ही रहती है और बहुत झटपट से बन के तैयार हो जाती है। जिस दिन मैं काली चने की सब्ज़ी बनाती हूँ तो ये कचौड़ी वाली कचौड़ी ज़रूर ही बनाती हूँ। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिएगा और ज़्यादा अच्छी लगती है अगर नए हैं तो लाइक के साथ साथ सब्सक्राइब भी कीजिएगा। लाइक करने से मेरी मोटिव हाई होती है और वीडियो शूट करने में अच्छा लगता है, तो आप कम से कम वीडियो देखते हैं तो लाइक ज़रूर करें। देखिए सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है, दो सीटी लगाई हूँ, एकदम गाढ़ी है। आप चाहें तो और पतला भी कर सकते हैं, तो कचौड़ी के साथ ऐसे ही ठीक लगता है खाने में। मैं सर्व करके दिखा रही हूँ। आप इसको डिनर, लंच या ब्रेकफास्ट किसी में भी, किसी तरीके में भी खा सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है, सब में ये चल सकता है। देखिए मैं इस तरह से बना रही हूँ और कचौड़ी में हल्का हल्का फिलिंग डाली थी सत्तू वाला। ये बहुत स्वादिष्ट है, बहुत अच्छा बना है। और Kala Chana में तो प्रोटीन, मिनरल, विटामिन्स बहुत हाई मात्रा में होता है, इसमें फाइबर भी बहुत प्रचुर मात्रा में होती है, तो आप ज़रूर सेवन करें। मैं डेकोर कर दी हूँ एक प्याज से, कुछ प्याज के लच्छों से, ताकि देखने में अच्छी लगे। देखिए देखने से कितना यम्मी लग रहा है। Thank you for watching. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.